Hello students, welcome to Shiv Shankar biology में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग का चल रहा था Biology में important question BCECE plus NEET 2021 के लिए। और जितना हम क्वेश्चन बताएंगे, आपको पता है कि जितना वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम देते हैं ना, उसमें से आपका 80% क्वेश्चन हूबहू लड़ता है और बाकी 20% जो होता है ना मेरा, वो थ्योरी जो बताते हैं वहां से रहता है। इसलिए कभी इस बात को इग्नोर मत कर दीजिएगा। जितना हम बताएंगे उस सबका पीडीएफ तो हम व्हाट्सएप पर दे ही देते हैं ग्रुप में। अगर जिनको नहीं व्हाट्सएप पे मिला है, व्हाट्सएप पे मैसेज करके पीडीएफ लीजिएगा। वीडियो शुरू से अंत तक देखना है और चैनल सब्सक्राइब करके रखना है और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाना है और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कर देना है। और पिछले क्लास का भी ऑब्जेक्टिव Question Biology का नहीं देखें तो ऊपर कोना में गोल आई का बटन होगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर vvi objective question biology का देख लीजिएगा। तो पहला क्वेश्चन है,
अंतर पुष्पन काल पाया जाता है। ऑप्शन 1 में दिया है मक्का में, ऑप्शन 2 में दिया है चावल में, और ऑप्शन 3 में दिया है कैप्सेला में, और ऑप्शन डी में दिया है आम में। तो अंतर पुष्पन जो काल पाया जाता है वो किस में पाया जाता है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी 4 ऑप्शन आम में। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, निम्न में से किस पादप में पुष्पन वर्ष प्रयत्न होता रहता है? ऑप्शन 1 में दिया है आम, ऑप्शन 2 में दिया है नीम, ऑप्शन 3 में दिया है गुलाब और ऑप्शन 4 में दिया है शीशम। तो पुष्प वर्ष प्रयत्न होता रहता है वो गुलाब में। तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 3 गुलाब हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है, सही विकल्प को चुनिए जिसमें ए और बी को सही सुमेलित किया गया है। ऑप्शन 1 में दिया है चतुष्क की कोशिकाओं की गुणिता है, सही चुनना है। अब इधर बी में दिया है द्विगुणित होता है। ऑप्शन ए में फिर दिया है इधर ऑप्शन 1 दूसरा अनुमिलीयता, इधर बी में दिया है साल्विया, 3 में दिया है अभ्रूणपोषी बीज और इधर बी में दिया है अरंड, और 4 में दिया है निषेचन पक्ष घटना और इधर बी में दिया है भ्रूणोद्भव। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो हो जाता है निषेचन पक्ष घटना भ्रूणोद्भव ही होता है, इसलिए राइट आंसर आपका चौथा हो जाएगा। उसके बाद अब अगला क्वेश्चन कहता है कि विकल्प को चुनिए जिसमें ए व बी सही सुमेलित नहीं है। ऑप्शन 1 में दिया है बीजांडकायिक अपस्थानिक भ्रूणता और कॉलम बी में दिया आम एवं सिस्टस। उसके बाद ऑप्शन 2 में दिया है रिजु बीजांड और कॉलम बी में दिया है पोलीगोनम पाइपर नाइग्रम, और ऑप्शन 3 में दिया है प्रतीप बीजांड, और कॉलम बी में दिया है अरंड गुड़हल, और आपका चौथा ऑप्शन में दिया है द्विकोष्ठीय परागकोश, और कॉलम बी में दिया है गुड़हल एवं कपास। तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर ऐसे हो जाता है वो ऑप्शन 4 ही होगा, द्विकोष्ठीय परागकोश, गुड़हल एवं कपास। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है वृषण की शुक्रजनक नलिका निम्नलिखित में से किस संरचना के द्वारा बासा इन्फ्रेंसिया में खुलती है? तो आपका ऑप्शन ए में दिया अधिवृषण, ऑप्शन 2 में दिया है शुक्रवाहक, ऑप्शन 3 में दिया है वृषण जालिका, और ऑप्शन 4 में दिया है सरटोली कोशिका। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन 3 वृषण जालिका। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है यदि दोनों वृषणों की सभी सर्टोली कोशिकाएं नष्ट हो जाती है तब क्या घटित होगा? ऑप्शन 1 में दिया है नर के द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास नहीं होगा, ऑप्शन 2 में दिया है टेस्टोस्टेरोन का स्तर कम होगा, ऑप्शन 3 में दिया है शुक्राणुओं का उत्पादन नहीं होगा, और ऑप्शन 4 में दिया है मैथुन इच्छा नहीं होगी। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा शुक्राणुओं का उत्पादन नहीं होगा, तो राइट आंसर ऑप्शन 3 होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है हिस्टेरेक्टोमी होने में निम्न में कौन सी अवस्थाएं पाई जाती है? ऑप्शन 1 में दिया है अंडाशयी परिवर्तन उपस्थित, निषेचन अनुपस्थित। ऑप्शन 2 में दिया है अंडाशयी परिवर्तन अनुपस्थित, निषेचन उपस्थित। ऑप्शन 3 में दिया है अंडाशयी परिवर्तन व निषेचन दोनों अनुपस्थित, और ऑप्शन 4 में दिया है अंडाशयी परिवर्तन एवं निषेचन दोनों उपस्थित। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए अंडाशयी परिवर्तन उपस्थित, निषेचन अनुपस्थित। अगला क्वेश्चन कहता है अंडवाहिनी का कौन सा भाग गर्भाशय से जुड़ती है? ऑप्शन ए में दिया है एम्पुला, ऑप्शन 2 में दिया है इस्थमस, और ऑप्शन 3 में दिया है इनफंडिबुलम, और ऑप्शन 4 में दिया है फंडस। तो अंडवाहिनी का जो यानी फिलोपियन नली की बात करता है कि कौन सा भाग गर्भाशय से जुड़ता है, तो आपका अंडवाहिनी यानी जो फिलोपियन नली होता है वो कौन सा भाग जुड़ता है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी यानी इस्थमस, यानी ऑप्शन दूसरा। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है कि 50 प्राथमिक स्पर्मेटोसाइट और 50 प्राथमिक oocyte से क्रमशः कितने शुक्राणु और अंडाणु का निर्माण होगा? ऑप्शन 1 में दिया है 200 शुक्राणु तथा 50 अंडाणु, ऑप्शन 2 में दिया है 200 अंडाणु तथा 50 शुक्राणु, ऑप्शन 3 में दिया है 50 शुक्राणु तथा 50 अंडाणु, और ऑप्शन 4 में दिया है 100 शुक्राणु तथा 200 अंडाणु। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए 200 शुक्राणु तथा 50 अंडाणु। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है शुक्र जनन की वृद्धि प्रावस्था है का बड़ा होना। ऑप्शन ए में 1 में दिया है प्राथमिक शुक्राणु जनक कोशिका से द्वितीय शुक्राणु जनक कोशिका। ऑप्शन 2 में दिया शुक्राणु मातृ कोशिका से प्राथमिक शुक्राणु जनक कोशिका, और ऑप्शन 3 में दिया है स्पर्मेटिड यानी पूर्व शुक्राणु से शुक्राणु, और ऑप्शन 4 में दिया है द्वितीय शुक्राणु जनक कोशिका से शुक्राणु। तो शुक्र जनन की जो वृद्धि प्रावस्था है वो किस उनका बड़ा होना, तो राइट आंसर यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन 2 शुक्राणु मातृ कोशिका से प्राथमिक शुक्राणु जनक कोशिका। अगला क्वेश्चन कहता है अंड जनन के दौरान प्रथम अर्धसूत्री विभाजन। ऑप्शन ए में दिया अंडो उत्सर्ग से पहले पूर्ण हो जाता है, ऑप्शन बी में दिया है यौवनारंभ पश्चात पूर्ण हो जाता है, ऑप्शन सी में दिया है परिपक्वन अवस्था के दौरान पूर्ण हो जाता है, ऑप्शन डी में दिया है यौवनारंभ के ठीक पहले पूर्ण हो जाता है। ऑप्शन यहाँ पे दिया है एक में सी और डी दोनों सही है, ऑप्शन बी में दिया है दूसरा में ए सी और डी होगा, ऑप्शन 3 में दिया है ए बी और सी होगा, और ऑप्शन 4 में दिया है कि बी सी और डी होगा। तो यहाँ पे चार जो कॉलम दिया गया है इस चारों कॉलम में चुनना है आपको कि कौन जो है सही है कौन गलत है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ए और बी और सी, यानी ऑप्शन नंबर 3। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है कि कौन सा हार्मोन मासिक चक्र के दौरान दो शिखर को प्राप्त करता है। ऑप्शन 1 में दिया है इनहिबिन, और ऑप्शन 2 में दिया LH, और ऑप्शन 3 में दिया है प्रोजेस्टेरोन, और ऑप्शन 4 में दिया है एस्ट्रोजन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन 4 एस्ट्रोजन। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से कौन सा हार्मोन अंडोत्सर्ग के लिए उत्तरदायी है। ऑप्शन 1 में दिया FSH, option 2 में दिया है LH, और ऑप्शन 3 में दिया है GnRH, और ऑप्शन 4 में दिया एस्ट्रोजन। तो राइट आंसर यहाँ पे आपका हो जाता ऑप्शन 2 LH। उसके बाद अगला क्वेश्चन कहता है यौवनारंभ के समय प्रत्येक अंडाशय में कितने प्राथमिक पुटिकाएं शेष रहती है। ऑप्शन 1 में दिया है 20,000 से 40,000, ऑप्शन 2 में दिया है 60,000 से 80,000, ऑप्शन 3 में दिया है 1,20,000 से 1,60,000 और ऑप्शन डी में दिया है 400 से 500। तो अंडाशय में जो प्राथमिक पुटिकाएं होती है वो 60,000 से 80,000 होती है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन 2, 60,000 से 80,000।
तो स्टूडेंट्स, आपने VVI objective question BCECE plus NEET 2021 के लिए देखा, सबको लिख लीजिएगा, याद करना बहुत ही जरूरी है, जितना हम बताते हैं उतना याद करते चलिए। देखिए, हम जो VVI objective question देते हैं, आप चाहे कोटा पढ़ने वाले स्टूडेंट है, चाहे एलिन में भी पढ़ता होगा ना, उससे मिला लीजिएगा, उसके नोट से। अगर वो ऑनलाइन टेस्ट भी देता होगा, एलिन में पढ़ता होगा, आपके गांव घर में होगा, अगर ऑनलाइन भी पढ़ता होगा तो मिला लीजिएगा क्वेश्चन, हमारा क्वेश्चन उसका क्वेश्चन हूबहू लड़ जाएगा। वो कोई अलग से नहीं तैयारी करवाता है ना, कोई हम अलग से कोई तैयारी, हम भी एनसीईआरटी पढ़ आपको बताते हैं क्वेश्चन, वो भी एनसीईआरटी ही देता है। नहीं विश्वास होगा तो कभी मिलाइएगा, जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रहे हैं। इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हमारे चैनल पर बने रहिएगा।